तो क्या होगा अब जम्मू कश्मीर का क्या बीजेपी को ये दिखाई दे रहा था जो वाइदे किये थे वो वाइदे पूरे नहीं हो पा रहे थे जम्मू कश्मीर के हालात लगातार खराब होते जा रहे थे इसलिए बीजेपी ने सोचा कि जवाब देने से बेतर है कि पीड ताब उनसे सबाल नहीं करेगी इस पर बातचीत करने के लिए तीन खास मेमान हमारे साथ मौझूद है एके मिश्रा जी है, राजनीतिक विशलेशक, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है क्या बीजेपी को ये भी दिखाई दे रहा था कि अब तक चार साल में जो वहाँ पर कुछ नहीं हुआ अगर वहाँ पर अब एक डिल साल का अगर वक्त उनको मिल जाता है, राजपति शासन लगता है तो जो लोकसभा चुना में वो कह रहे थे कि सकती से इन हालातों से हम निपटेंगे, क्या अब सकती से इन हालातों से निपटनेंगे असे देखिए, फ्राम दे डे वन, जब ये दोनों सरकार का मिलन हुआ था, गड़बंधन हुआ था इन्हों ने खुद ये बोला था कि नौर्फ और साउच्पोल मिलकर कि ये गड़बंधन हमने बनाया है और एक हम नहीं दशा और दिसा काश्मीर में देंगे मैं बोलता हूँ, मुझे पता नहीं क्यों बिपक्ष्टे लोग या बिपक्ष्टे नेता इस चीज को समझ नहीं पाते हैं ये फैक्ट तो नेकेट आई से है, आप बीजेपी के काम करने की नीती, रणनीती, चाल चलन को देखो, आपको समझ में आ जाये जा बीजेपी के आईडियोलोजी के टोटली अगेंस जो पार्टी है, उससे शेक हैंड हाथ मिलाने का परपस क्या था, तो डिफनेटली वही शुरू में ही बीजेपी का एक मंशा थी, काश्मीर के सासन प्रशासन में गुश्ले की, वो उन्होंने किया, अब रही बात क्या, पहला आटन्ट उन्होंने किया सुधारने का, उसमें पूरी सफलता मिली, आंसी सफलता मिली, नहीं मिली, लेकिन डैमेज कंट्रोल का जो प्रोसेस है न, वो बीजेपी का बहुत अच्छा है, आपने जो बोला, वो सही बोला, ये करेंगे क्या, इन्होंने कंडिशन ऐसा क आले ही बोल चुके हैं, कि हम लोग सरकार नहीं बनाएंगे, राश्पति सासर लगाओ, यानि भोडे के उपर सवार कोई भी हो, लगाम पीछे से बीजेपी खिचेगे ही खिचेगी, इससे बीजेपी को एक पैदा ये हो सकता है, कि अभी महभूबा मुक्ति जो सरकारी काम में या बीजेपी का जो भी एजेंडा सही या गलत था, उसमें जो थोड़ा बहुत प्रतिरोज या अरंगा या ये सब चीजे होती थी, वो अब बीजेपी को नहीं होगा, तो हो सकता है, बीजेपी ने ये प्लान किया हो, कि एक साल के भीतर हम वहाँ बहुत कुछ जुन कर मार रहे है, सरकार विकास को काम को लेकर संजीदगी से काम कर रही, आज बयान उल्टा तो जनता के कैसे समझ में आएगा, कल कुछ और, आज कुछ और, आज कुछ और, आसे वीजेपी इनी सम्मामलों में दूसरी पार्टियों से ये एक रणनी थी है, और जो एला दिया होता, तो शायद ये ब्लेम उनके सर पे नहीं आता, इन्होंने इतनी चालाकी से थे कि बीजेपी भी ऑपरेट कैसे करती है, 6S का फार्मूला, हमारे प्रदार मंत्री जी S बहुत यूज करते हैं, आसे यहां पर यह नहीं कहा जा सकता, कि बीजेपी ने जो फैसला ल अब सवाल है, क्या दोनों के गटबंधन को लेकर, क्या जो कारवाई की जा रही है सेना की तरफ से, या सुरक्षा के हालात को लेकर, वहां पर हालात काफी जादा खराब थे, इसके बारे में पूछाएंगे मिनाक्षी जी से, लेकिन वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, बने इसके बाद आपका स्वागत है, आप देख रहा हमारा खास कारकरम आज का मुद्धा, बीजेपी और पीडीबी का गड़वन धन तूट गया, जम्मू कश्वी में सरकार गरिग गई, इसको लेकर आज हम चर्चा कर रहे हैं, हालात क्या अब और भी ज्यादा खराब होंग अब हम यह तो क्लेम नहीं कर सकते कि हालात अभी और बिगड़ सकते हैं, क्योंकि अगर हम पॉजिटिविटी में अगर देखें, तो जो वहां के जो सुरक्षबल हैं, जो वहां के जो सैनिक हैं, अभी अगर उनको फ्रीडम पूरी दी जाएगी, अगर ऑल आउट तो कोई उनके ऊपर चपल फैंक रहा है, कोई उनके उपर सर पे उनके हलमेट को उतार रहा है, कोई पत्थरबाज आके उनका पूरा जो रास्ता है वो रोक रहे हैं, और सैना के पास में हतियार होते वे भी उन्हें कुछ कोई एक्षिन ली लेना है, तो फोज किसले रहती फॉज इसले नहीं रहती है कि आप आओ और हमको बेज़त करो और हम पर अटाइट करो फॉज का काम यहां पे जो है जो मॉब जो प्रेनिंग है मॉब ट्रेनिंग के लिए नहीं की गई है मॉब ट्रेणिंग करने के लिए पेरा- cryptocurrency फोस्टेज़ पोलिस फोस्टेज़ थे सानिक काम है बॉर्डर पर लड़ना बॉर्डर पर आमने सामने की लडाई करना यह जो छुप-छुपके वार किये जा रहे हैं उनके जो पीठ पे जो छुरे गोपे जा रहे हैं तो अगर उनको अब प्रेजिदेंट ये अपना जो गवर्नर रूल पे अगर उनको वो आजादी मिलेगी ऑपरेशन्स करने की तो हमारी जो फॉज है वो बिल्कुल निकम्भी नहीं है अच्छे से काम करें बिल्कुल अब इसका सकरात्मा का असर पढ़ा और ये सच्चा ही है जी बिल्कुल पढ़ रहा था अगर जो पॉलिटिकल जो वो फ्रेम है अगर उसके सीजफायर का जो प्रपोर्शन रखा गया तो वो क्यों रखा गया एक कहता है कि सीजफायर होना चाहिए एक कहता है नहीं होना चाहिए क्योंकि लेकिन आपका एजें अपर जेनिक एवपर तुरे लीट मर रहें हैं इन ही के उपर इटाइक हो रहे हैं यही लोग घाल हो तो जो ऑर मिर्व ठीकल अजेनदा है आपको जसे आपको सेस्थार चाहिए यहांकि को फोरं सुषना चाहिए ज्याओ के जो आपकी पर जब कोई militant मरता था तो उसके जनाजे नहीं निकले जाते थे, पूरी जो आवाम है, पूरी आके उनका जिन्दा बाद नहीं करता था, आज की डेट में यह है कि जब वहाँ पर जनाजे निकलते हैं, तो वहाँ पर दस और militant पैदा होने के लिए खड़े हो जाते हैं, त जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, अभी जब आप कमेंट करते हैं, पॉलिटिकल लीडर्स मुझे समझ में नहीं आता, वो कहते हैं कि वो बच्चे जो है, गुम्रा बच्चे हैं, बच्चा जो है, एक बारा साल का बच्चा होता है, छे फूट का बच्चा नहीं होता है, ज लेकिन हाँ, आप उनको क्लेम कर रहे हैं कि वो बच्चे हैं, उनको माफ कर दीजे, कब तक माफ करने की बात करते हैं, आपने 1990 में वहाँ से सारे हिंदुों को निकाल दिया, अब आपका एजेंदा क्या रह गया है, तब भी पीस नहीं था, अब भी पीस नहीं है, तो आखिर वहाँ की जनता चाहती क्या है, इसके क्या राजनितिक असर था पूरा सेना के उपर, दोनों का गडवन्धन जो था, बेमेल गडवन्धन था, क्या इसका असर था, क्यो नहीं पड़ा, आप ये सोचिए, कि जो फॉज का है, फॉज की जो डूटी है, वो उससे पता है, उस मिनाक्षी जी, इसमें जो केंट सरकार लगातार क्या रही, कि हमने जो है, वो सेना को खुली छूट दे रखी है, सेना कारवाई कर सकती है, लेकिन अगर खुली छूट दे दी, एक तरब वो पत्थरवास पत्थर मार रहा है उनके उपर, उनके खिलाब जो कूडा फेक रह मनोबल गराद गयता होती है, वो रहता है, वहाँ पर रहता है, उसके बाद क्या होता है, सानिक के कुछ नहीं होता है विकल एक के मिश्रा जी, सवाल यह कि जो दोनों पार्टियों का गड़बंधन था, क्या इसको लेकर सुरक्षा को लेकर एक तरह से समझोथा हो चुका था? असित देखे, 101%, यह गड़बंधन क्या था? अब जो लोकल पुलिस है, वो फो सपोर्ट करना चाहिए, वो उतना एफेक्टिवली सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि लोकल गवर्मेंट का आवेस, जो सीय में वो कुछ और है, तो यह एक बहुत बड़ा जो है, मतलब मिस्मेनेजमेंट होता था, किचा तनी वहां पे आवेसा चलती रहती थी और आपरेशन को सही तरीके से अंजाम नहीं देपा रहे थे, चुकि दोनों ही पार्टियों की विचारधारा, दोनों, इवन काश्मीर मुदे को ले करके इसको कैसे मैनेज किया जाए, क्या एप्रोच होना चाहिए, दोनों पार्टियों की विचा जब आपरेशन से पीस को कायम करने के लिए, पीस को रीस्टोर करने के लिए, चाहे वो सक्ती बरतना हो, और चाहे नर्मी बरतना हो, दोनों ही चीज़े वहां पे नहीं हो पा रही थी, तो जिसका परिणाम ये था, देखे, पॉलेटियों के बेनिफिट सारी पार्टिया लेती है, बीजेपी ने भी बड़ी सत्राइब ये वो लोगा कि उन्होंने पॉलेटिकल बेनिफिट लिया, बीजेपी का एक एजंडा, एक स्टेटजी ये होती है, बीजेपी को क्या फैदा हुआ गडबंदन से, अगर आपकी नजर में को लग रहा है, तो क्या फैदा सबसे पहली स्टेटजी इनकी ये होती है, जो आपके विपक्षी दल है, आप उनको एक्सपोज करो, चार साल में कुछ किया या नहीं किया, अब उन्होंने एक्सपोज करके सारे आरोग तो लगा दिये न, कि हम तो जी पूरा सपोर्ट दे रहे थे, और ये स्टेट गवर जो काम नहीं करता है, वो इसलिए नहीं करता है, तो कि स्टेट गवर्मेंट की नॉन कोपरेशन वहां पे था, अब हम रास्पती शाह से करा दे करेंगे, अभी तक तो कह रहे थे कि हम पूरी तरह सरकार सही काम कर रही है, पीड़ीप सही काम कर रही है, आसित देखे, वो शुरू-शुरू के दिन है, जो मतलब मैं अफर लोग सवाल पुझागे, सवा तीन साल तक आपने कैसे के चली गाड़ी, बेवेल जब गाड़ी थी, सवा तीन साल जो होता है, देखे, होने को तो तो ये तो फ़र पाहले दिन से इनको पता था, देखे, बीजेपी की जो म पुरा किया, सबसे पाला जंड़ा क्या हो सकता है, ये कभी नी वहाँ सरकार में थे लहीं, सरकार में जब आप एक्टिब पाइटिसिपेट करते हो तो आपको लोकल बहुत सारी जानकारियां, इन्फॉर्मेशन सिस्टम के बारे में मिलती है, हो सकता है, बहुत सारे नए को ट्रांस्वर किया गया हो, नए लोगों को इंपोर्टेंट पोजिशन पे एपॉइंट किया गया हो, और अब उनको लगा कि सारी परिस्टिवियां हर जगा हमने अपनी वोट जो है, फिट कर ली है, तो अब बहार एक्सिप करके राजपती शासन लगाया जाए, तो इस अनिल मिश्राधी, गडवंधन भले ही दोनों पाटियों का था, लेकिन क्या जम्मू कश्मीर में जो सब कुछ सुरक्षा को लेकर, कारवाई को लेकर, आंत्रिक मामले को लेकर, क्या सब कुछ जो चल रहा था, सिर्फ PDP का चल रहा था, ये मजबूरी से दिखाई दे रही कट हुआ कारण को लेकर, जो फैसला लिया, सरकार ने बीजेपी नहीं चाहती थी फैसला हो, इसके बाद जो रमजान के महिने में, ये सीसफार या एक तरफ का संघर्ष रोकने की बात हुई, संघर्ष विराम के लिए, ये भी नहीं चाहती थी बीजेपी, लेकिन मानना प ये एक महिने में ये स्थिती नहीं उत्पन हुई, अगर आप फर्स बे से इस पर माहिन करें, जर जुनाव होता है और जिन इस्थित पर इस्थित में एक पीड़ीपी से हाथ मिलाते हैं, कि इनका ये इस्थित ही वहाँ पर इनको कन्फूजन मिला दिया, और ये शो कर दि जान दे, बीजेपी हो या बीजेपी जिस संगठन से बनी हुई है, उसकी पूरी विचार धारा या उसने सर्वाई भी किया है, तो ले दे के कस्मीर मुद्दे पर, अभी तक वो कस्मीर के खिलाप और सक्त से सक्त, चाहे वो स्टेटमेंट पर हो, चाहे कारवाई करने की बीजेपी के उफान में बहुत बड़ा योगदान कस्मीर मुद्दार, और होते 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 हैं, जब ये दो सीट से लेकर 325 तक आते हैं, और एक मौका मिलता इनको कस्मीर में सरकार बनाने का, तो ये जो सत्ता पाने की ललक इनकी दिखी, और जिस हिसाफ इनों पीड़ी प जवाब गोली से दूंगा सरका, एक सरकी दस सर लाओंगा, बोलने में लेकिन करने और कतनी करनी में अंता दिखता रहा, एक तरफ देखिये गए और जिस तरह मोदी बीच में पाकिस्तान बिना इंफॉर्मेशन के चले गए थे, तो वो ऐसे कोई अचानक नहीं चले गए इसमें PDP का दबाओ भी था, इनकी अपनी दो मुही जो राजनीती है, एक तरफ ये उपर से स्टेट्मेंट में अपनी कड़े संदेज देना चाहते थे, लेकिन अंदर ही अंदर इनको ये अटल ब्यारी बाट पर ही कि तरह जो उस गवर्मेंट ने किया था कि एक सांती व समस्या और ज्यादा उलज गई है, PDP का जो देश था, PDP ने पूरा कर लिया, अगर आज भी आप महभूबा मुक्ती का प्रेस कॉन्फेंस सुने हो, तो उसमें बड़ी चालाकी से अगर आप ध्यान दें, तो पूरे प्रेस कॉन्फेंस में उसमें बीजेपी पर एक भी आ समस्याओं तो प्रेस कर रही ती, उनोंने बीजेपी पर कोई बड़ा तिखावार या बड़ा हमला नहीं किया, उनोंने कहा क्या, हमारा जो देश था, हमारा जो एज ideiaन्डा था, हमने जिस बात के लिए गड़बंदन किया था, उसमें हम सपल लेत, तीन बात उनोने साफ- 370 को हटा देंगे और पीडेपी ने एक ही बात कहे दी जो सब पर भारी ती के हम 370 कम से कम नहीं है तुछ नहीं करना चाह रहा था यहां पर मैं एक बात बोलना चाहूंगी कि जो महभूबा मस्ती है वह आज उन्हों ने प्रेस कॉंफेंस में यह भी कहा है कि जो सीस फायर तो वह जो लोकल वहां की जनता है वह बहुत खुश थी वह बड़े आराम से रही है लेकिन उनको उस टाइम पे वह कहती है कि जादा कुछ कोई घटना ही नहीं हुई है यह उन्होंने बहुत ही कॉंट्रडिक्ट्री स्ट्रेट्मेंट दिया है सबसे जादा जो पत्थरब आपको प्रोटेक्ट कर रही है उनके जब पेट्रोलिंग हो रही है उनके उपर हमला किया जा रहा है तो इसकी आड में जो पाकिस्तान वहां पे बैठावाह है जिसने अभी विंटर सीजन में इंफिलिटेट करने है तो उसको तो पूरा मोका मिल रहे है जितने जादा यह यहां पर अंदर आंधुरूनी जो घपले चलते रहेंगे, पूरी लड़ाई चलती रहेगी, मोहौल खराब रहेगा, तो जो हमारी फॉज है वो सर्फ यहीं पर शित्ती रहेगी, अज उन्होंने यह भी कहा कि पाकिस्तान से बात्चीत होना चाहिए, अवाम से यहां की बात हैं, उन से भी बात होनी चाहिए, लेकिन उन्होंने बात करते करते इतना टाइम कैसे निकाल लिया, उन्होंने अभी तक कोई कदम नहीं उठाया है, और यह आप कैसे मान के चलें, कि जब आप सीस्वायर कर रहे हैं, या जब वहां से पाकिस्तान से बराबर अटाइक होते जा रहे हैं, और उसके बाद में भी आप सॉफ्ट कॉर्णर रखना चाहती हैं, तो इसका मतलब तो यह है कि आपके हिसाब से आपका जो पॉलिटिकल एजेंडा है, वो सिर्फ कुछी लोग जो कश्मीर में जो रहते हैं, उनी से तालूफ रखता है, आपको पुन्च पुन्च में रह रहे हैं, वो पाकिस्तान भगा रहा है, उसकी वज़े से उनको अपनी जो शिफ्ट करना पड़ रहा है, बच्चों की एजुकेशन नहीं है, तो क्या वो जम्मू और कश्मीर के हिस्सा नहीं है, क्या सिर्फ कश्मीर के ही लोगों के बारे में रोते रहना उनी का राग अलापना, यही सिर्फ हमारी के बारे में रहा है, बिलकुल हुआ है, सुरक्षा को लेकर क्यों नहीं हुआ है, अगर आप ये मान के चलें कि जो वर्दी में वहाँ पे जो जवान है, वो अगर पेट्रोलिंग कर रहा है, अगर वो वहाँ पे पत्थराव होता है, आप कहते हैं नहीं, पत्थरवाजों को माफ कर दीजे, उनसे सारे जो केसेज हैं वो वापिस ले लीजे, और अगर कोई ऑपरेशन करता है, उसके अगेंस्ट आप FIR कर दीजे, तो आप किसके साइड में हैं, आप सीधे साफ तोर पे आप बता रहे हैं, कि आप पौज क साइड में नहीं है, वहाँ पे आप शांती चाहते ही नहीं, अगर आप शांती चाहते होते, तो अट लिस्ट जो आप इतने बड़े-बड़े जो आप क्लेम कर रहे हैं, कि नहीं, हमें तो शांती प्रिय प्रदेश चाहिए, वो आपका कहीं से नियाग की दोगी, यही और गौर कीजिए, कि आज के टाइम पे यूटूब पे आप यूटूब के लिए आप फिल्म्स बना रहे हैं, आप सैनिक को मानने से पहले आप उसको उसका इंक्रोगेशन कर रहे हैं, कि आपके साथ में ऑपरेशन में कौन था, आप किसके साथ में थे, आपने किसको मारा है, तो यह जो आप फिर आप उसको आप वाट्सअप में दे रहे हैं, आप यूटूब में चला रहे हैं, तो पहले तो ऐसे इतनी ओगनाइज मिलिटिंसी नहीं थी, फिर आप कहते हैं कि नहीं, वो तो बिचारे भटकेवे यूथ हैं, भटकेवे जवान हैं, भटकावा यूथ इतनी ओगनाइज तरीके से, इस तरीके से अटाक नहीं करता है, वो आपको मीडिया के थ्रूँ, आपको चैलेंज कर रहा है, मीडिया के थ्रूँ वो आपको यूटूब में दिखा रहा है, कि देखिए हमारी ताकत, यह सारे आप कहां से सीख रहे हैं, आप बाहर विकुल सवाल, अब सुरक्षा को लेकर ये है, क्या लगातार साल दर साल जो आतकवादी घटनाय वहाँ पर भणी, सीसफायर का उन्नंगन हुआ, क्या राज सरकार ने सुरक्षा को लेकर वहाँ पर कुछ समझोता किया, क्या सैनिको का वहाँ पर इस दौरान मनोबल ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, आप देख रहे हैं हमारा खास कारिकरा हूँ, आज का मुद्दा बात जम्मू कश्मीर में जो सरकार गिर चुकी है, बीजेपी ने समर्थन वापस ले लिया, इसको लेकर क्या बीजेपी और पीडीपी में काफी लंबे वक्त से सब कुछ ठीक नहीं चलाता, तिन खास में मारा हमारे साथ ही जुड़े हूँ है, अनिल मिश्वा जी, क्या काफी वक्त से बीजेपी इस रिष्टे को खेंच रही थी, सह रही थी, धो रही थी जी, देखें इसमें समझने हाली बात यह है, कि जम्जु एंड कस्मीर कहने को तो एक स्टेप है, लेकिन जम्जु एंड कस्मीर तो थीं पार्ट दोनों सिर्फ और सिर्फ अपने ओटरों को बानने की कोशिज करेते हैं उसका सीधा समय आपको सबुक्त साथ दो है कि पीडीप की जो महुआ मुक्ति हैं उनका केवल और केवल ध्यान कास्मीर पर रहा करता था और बीजेपी का पूरा प्रयाज जम्मू संभाग पर रहा करत तो यह अभी 3.3 साल जो कटे हैं तो जो दोनों पार्टिया अपना अपना उडूदेश, अपना-पना स्वाफ पूरा कर रही थी आज 3.3 अथ आपर हाला ये बनेरे कि वहां की जवाब देऴ पूरे देश में बन की है तो अब बीजेपी को यह समझ में आया कि हमारी जवाब देही बनती है, हालाद बत से बत्तर हो गए, जो अगर आपको याद ही मोदी जी का स्टेटमेंट हुआ करता था ना, कि समस्या बॉर्डर पर नहीं है, समस्या दिल्ली सरकार में है, हम जिस दिन दिल्ली सरकार में कैसे किसी की हमत होगी कि हमारी सेना के रहते, बॉर्डर से कोई एक भी आदमी घुष जाए, तो अब ये जवाब देही मोदी जी की बनती है, क्योंकि घुषपायर जादा बढ़ गया, सीसफायर जादा बढ़ गया, आतंकवादी घटना है, जादा बढ़ गई, सैनकों की गतिविदिया बढ़ रही है, सीसफायर का लंगन हो रहा है, और भीजपी दिखा रही है कि सब कुछ ठीक चल ला है, चुकि अपने राजनीतिक उदेश फाइदे के लिए अभी तक काम कर रही थी, अब एक साल बचा है, तो इनकी जवाब देही बनती है, बढ़ेगी, तो उसको बराबर करने के लिए, जो इन्होंने भी नुकसान किया, या जिसके कारण खोड़ा जनता की नाराजगी बढ़ी है, जनता की नहीं, सेना के अंदर भी जहां सेना है, इस सरकार से काफियत तक कुछ दिख रही थी सुरू में, लेकिन कस्मीर मुद्दे को लेकर, जिस विरोधा भास था, वहाँ पर हमारी सेना मात खा जाती थी, पीडीपी का दपाओ इस कदर होता था कि सेना की कारवाई करने के पहले आतंकवाजियों तक का सूचना पहुंच दी जाती थी, तो इसलिए आज ये स्थिती पैदा हुई है, कि अब बीजेपी को लगा कि पानी सरकार की सेना के अंदर वो खतम हो जाएगी, अब ये सरकार थोड़ा सक्त एक्शन लेकर कुछ एक्शन करवाई ऐसी करेगी पूरे केंच सरकार पर कि थोड़ा कस्मीर पर भी दबाव पड़ेगा, अतनकवाजियों पर दबाव पड़ेगा, और उसका सबसे बड़ा सरकार के लोग थी कि जम्मू कश्मीर के लोग हैं और सेना के बीच में जो दूरी थी, वो दूरी कम होती जा रही है, दोनों के गठवंदन के वज़े से, और जम्मू कश्मीर के लोग हम दिल जीत रहें, लेकिन क्या धरातर पर वो चीज दिख रही थी, यहां तो ऐसा अगर हम यह मान के चलें, कि जो सेना का जो मनोबल था, वो धीरे धीरे कम होता जा रहा था, असंतोष की भावना इतनी जादा बढ़ गई थी, कि आप सब कुछ होते वे, आपकी जो ट्रेनिंग है, जो लड़ाई करने के लिए, जो आपकी ट्रेनिंग है, आप उसके मन्ब एक्स ओफिसर कहीं पर रेट करने के लिए जाता है, अगर आप उसके डूटी पर आड़े आते हैं, तो आपके ओपर एक्शन होता है, लेकिन यहां तो उल्टा हो रहा है, अगर सेना अगर अपनी डूटी करने के लिए जा रही है, और पत्थरबाज आ रहे हैं, या जो ल रूल है, उसके बाद में अगर हम यह कहें, कि उनको खुली छूट मिलेगी ऑपरेशन करने के लिए, तो खुली छूट नहीं कहिए उसको प्लीज, उसको खुली छूट इसले मत कहिए, कि वो तो उनका काम था, उसको उनको वो एन्वारमेंट देना ही पड़ेगा, लेकिन अब आगे क्या होगा, अब बहुत सारे UN, अपने जो मानव अधिकार संगठन वो आएंगे, कि बिचारे जो है, सिविलियन्स को उनको मारा जा रहा है, जो पत्थरबाज है, उनको मारा जा रहा है, जो राश्टपती शाशन अब लग गया है, उसके आगे अब, सेना को हर सामना, इन सारी चीजों से सामना करना पोलेगा, सक्री हो जाएगा, अब वहां पर दिखाएगी, PDP के महबूबा मुफ्ती ने भी यह का है, कि हमने यह जो गटपंदन था, वो मसल पावर के हम अगेंस्ट है, मसल पावर किसके साथ में की जाती है, कोई सड़क में चलता, नागीर चलता है, जो जा रहा है, उसके अगेंस्ट कोई मसल पावर की जाती है, जो आपके सामने बंदूक उठाता है, तो वो तो आप किसी भी स्टेट में अगर होंगे, तो बंदूक का जवाब क्या बंदूक से नहीं दिया जाएगा, आप वहां पर क्या चाहते है, आत कि जो पी को अभी बहुत कुछ करना पड़ेगा, केंद सरकार को, केंद सरकार को, उस दाग को धोने के लिए, नहीं दाग नहीं, दोनों ही पार्टियों ने, चाहे महभूबा मुक्ति नहीं हो, और इवें चाहे उमर अब्दूला सहाब जिती भी प्रेट्टर पार्टी है सबका गेम प्लान क्या है, लेकिन वहाँ बोट क्या है, महभूबा मुक्ति अपने उसमें कामियाब रही, उन्होंने जो पत्थर बास थे, उनको लेकर उनका सौट रहा नजरिया, पाकिस्तान को लेकर रहा, अलगावादियों को लेकर रहा, लेकिन जो बीजेपी का था, वह अपने मकसद में कामियाब निए, भीजेपी चाहती केंशरका चाहती के सक्ती से कारवाइदी तो, हर पार्टी वहां के सोच रही है, हम बिन कर्दिशन में हैं, हमें की थे, लेकिन राएट क्या है, लेकि हम इसमें वहाँ की लोकल पार्टीया, उनका वोट बैंक क्या ह वो यूपी की बाद क्यों करेंगी, बीजेपी का जो ग्रेटर प्लान है 2019 में, जासो सीटे या और भी जादा सीटे ले आगा, इस चीज से वो ना केवल JNK में ही उनको बेनिफिट हो सकता है, अगर इनों ने अच्छे से काम कर दिया, पूरे इंडिया में एक बार इलेक्श मैं यह भी मांता हूँ, सवा तीन साल तक भी यह टिम में है, यह तो एक एक्जाम की तरह है, अगर एक्जाम के यह पहने भी आपने अच्छे से पढ़ लिया, और आप अच्छे नमर ले है, तो जंबा पड़े जंदी बूल जाती है ठीक है, आप दूसरी क्लास में अच्छे लिया, तो पहली क्लास का फिर देंगे, क्या मुझबूरी थी आप सवा तीन साल दें जवानों को शहीत कर दाएं? सवा तीन, वो मजबूरी बता रहे हैं, वो मजबूरी बता रहे हैं, वो मजबूरी बता रहे हैं कि भाई, करणकंदन सर्कार की मजबूरी है, अगर आप चाहते हो कि आगे मजबूरी ना रहे, तो क्यमाल हमारी सर्कार को यही तो उनका क्या रहा है, कि हमारी मजबूरी क् तो आप freehand decision नहीं ने पाते हैं, ताम की चाहिए लेड पुलिंग बहुत जाना होती है, और इसको BJP ने बहुत अच्छे तरिके से in cash किया, और BJP ने गेन ऐसा किया है, वहां के मैं आपको भपाऊं, जैसे भूद में अगर आप नीबू डाल गाओ, तो भूद और पानी फट सकता है, यह सब कुछ आसी भी अभी कहना जल्दबाजी होगी, क्योंकि अब यह अगला जो एक साल कटना चुनाओ के पहले, इसको देखा है, इसको इस पर डिपेंड करेगा कि इस एक साल के अंतराल में BJP किस तरह का action लेती है, इनके क्या प्लान है कस्मी को लेकर, और सु कुछ अब निर्भर करेगा कि आगे इनका फैसला, इनके हित में है या हित में, लेकिन उम्मीद यही की जा रही है कि जो यह नुकसान कर बैठे इसको BJP कुछ समझ रही है, इसको यह भरपाई के लिए BJP कोशिट करेगी, जैसे 2016 में उन्होंने एक surgical strike किया था, और उसको आ आगे भी अगर मौका देंगे, इसी तरह की कारवाई हम करेंगे, क्या BJP यह दिखाने की कोशिश करेगी, और क्या जनता के सब कुछ समझ में आएगा, और क्या यह सब कुछ ऐसा हो पाएगा, यह आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन वक्त एक और छोटे से ब्रेक का जद से अब रननीती बनाएगी केंद्र सरकार, क्या केंद्र सरकार अब खुली चूट देगी, क्या पहले जो केंद्र सरकार कह रही थी, कि हमने जबानों को खुली चूट दे रखी थी, क्या उज़क करनी और कत्नी में अंतर था, क्यों को दिखाई दे रहा था कि पत्थर वास किस तरह से सेना का मनोबल लगातार गिरा रहे हैं दो खास मेमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं मिनाक्षी जी अब क्या लगता है अब सकरात्मक असर दिखाई देगा सुरक्षा को लेकर या भी कहना जलवाजी होगी अगर हम ये मान के चले हैं कि राज सरकार ने सबस्याद मनोबल गिराया सेना का जी बिल्कुल अभी जो हम सुरक्षा बल हैं अगर उनको अगर आप पूरी खुली छूट दे रहे हैं ऑपरेशन करने की तो उनका मनोबल तो उनका बढ़ेगा अभी तक तो क्या है कि आपने कहा है बंदूक आपके पास में लेकिन हम गोली निकाल देते हैं तो सिर्फ आपको एक शो के लिए आप हम बंदूप दे के रखेंगे कि हां आपको लगे कि आप तुरक्षा बल वाले हो तो यूनिफॉर्म की जो जितनी जादा तोहीन की गई है वो इस पीरेट में बहुत जादा हुई है और इसी पीरेट में नहीं अब जब सर सेना को लेकर इतने जादा विरोदेभास जो वो अपने कमेंस करता है तो उसमें कितना बहुत जादा बहुत मिनाक्षी नी क्या सेना की कारवाई को लेकर सुरक्षा को लेकर जो राजनीती हो रही है कि पहले होता था कि कारवाई अगर सेना ने की तो उसको गोपनी रखा आता था लेकिन आप वोड वैंक के को परभावित करने के लिए भी सेना की कारवाई को इस्तिमाल किया जा रहा था क्या यह देश भर में सब कुछ हो रहा था इसका सबका आसर जो जम्मु कश्मीरों पढ़ रहा था अगर आप यह गोपनिय तो आप यह मन के चलें कि आज की जब हम सोशल मीडिया में इतने एक्टिव हैं तो गोपनिय तो कुछ रखा रखके राजनितिक जो दल है अगर वो कुश्चिन कर रहे हैं कि हमारी जो फॉज है वहां नहीं गई है that means कि वह एक तरीके से धंबा लगा रहे हैं कि हमारी फॉज जो है इतनी capable नहीं है कि वह व उनके ओपर कोश्चन करने की कोई जरूत नहीं है तो अब जो इस वाली जो परिस्थिती में अगर फॉज को ऑपरेशन करने के लिए पूरी खुली छूट दी चाएगी तो डेफिनेटली वह अच्छा काम ही करके दिखाएंगे क्योंकि उनकी तो ड्यूटी है अगर उनको से मानना वहां से मानना यह कहां का दस्तूर है यह तो बहुत ज्यादा गलत है तो इन कारूनों के वज़े से फॉज का मनोबल जो टूटा है और साथ ही साथ जो हमारी जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं जब वो कमेंच करते हैं कि हमारी आर्मी चीफ के लिए बोलते हैं या करता है सम्मान मुझे लगता है वो थोड़े दिन चंद दिलों के ले देश तो सम्मान करा लेकिर राजनेतिक दल तो वहर राजनेतिक रोटियां से रहे उसकी वजह से इसका असर पढ़ लाए एक है मिश्राजी क्या दो वजह रही दोनों के पार्टियों के बीच की खटा लेकिन मुख्ट ये दो वजह दो वजह हों को सामने किया गया है बीजेपी ने ये सामने किया है उनको चाहिए लो कोई रीजन देने के लिए शो कॉस नोटिस जैसे होता है अगर आप वजह पूचें के तो मैं तो सबसे पाला वजह यही बोलूँगा कि दोनों पार्टिय को यह लगा कि जिस पर्पच के लिए जिस एडेन एजेंडा और परपच के लिए बीजेपी को लगा कि हमें जो करना था वो हमें तीन साल में कर लिया है अभी मुत्ति मॉट्टी ने भी बोला कि वह हमारा जो उद्देश रिताओ वो हमें पूरा हो गया दोनों अपने दो इसका मतलब है कि दोनों के उद्देश अलग अलग ते जब गडबंदन हुआ था तो कावमान एजेंडा बोलने को कुछ होता लेकिन दोनों का ही देश अलग था जो कि आज दोनों के मुझ से निकल गया है और इसके करणी गडबंदन जो है यह तूट गया है और दूसरी ची स्केट गडबंदने सिंखुर्णाजेशन नहीं होता है एक बहुत ब्यातरीन सिंखुर्णाजेशन चाहिए होता है ऐसे ऑपरेशन्स के लिए यह जो फिफ्ट जेन्रेशन की वार है गुरिल्ला वार है जिसमें कोई किसी घर से निकल आता है तो लोकल बाडी लोकल गड़ एक्टिव वे में ऑप्रेशन भी नहीं हो रहा थे अब हुआ क्या हुआ यह कि पॉलिटिकल पार्टियों का यह परम कर्टब और धर्म है कि वह किसी भी चीज को पॉलिटकल वे में वोट बैंड के लिए इंकैश करें तो दोनों पार्टियों ने यह किया आज ही कर लिया दो होनों पार्टियों ने पुल के बोल दिया तो यह वही चीज है कि इनों को जो जो चीजे करनी थी वह कर लिया अब आगे केवल राश्टपती शासन का आप्चन वहां पे बचा है फिर बीज़ेपी डेफिनेटली 101 परसंट कुछने कुछ बहुत सक्त कदम लेगी मिनाक्ष झाल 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 झाल